केंद्रवे राजे सरकारों ने भी आमजन की सायतार्थ अनेक प्रयास किये वहीं केंद्रवे राजे सरकार ने भी आमजन को इस महामारी के साथ कैसे परिवार वदेश को सुरक्षत रखते हुए जीना है लगबग सीख लिया सामुदा एक स्वास केंद्र फुलेरा के एमडी डॉक्टर राम बाबु गुर्जर जो की करीब एक महा तक डुंगरबुर के आसपुर कोवेट केर सैंटर में अपने परिवार से दूर रहकर एक असली कोरुना योद्धा की रूप में अपनी सेवाएं बगुबी निबाते ह हुए वापस लोटे शुक्रवार को प्राते डॉक्टर राम बाबु के सामुदा एक स्वास के इंद्र फुलेरा में लोटने पर हॉस्पिटल प्रिशाशंद्वारा उनका भव्य स्वागत किया गया डॉक्टर राम बाबु गुर्जर ने जानकर ही देते हुए बताए कि करीब 25 दिन मैंने डूंगरपुर के आसपर आसपुर कोविट केर सेंटर में अपनी सेवाइद दी तदा 14 दिन का क्वारिंटाइन होने के बाद मैं आज वापस अपनी सेवाइद देने आया हूँ इस दौरान हॉस्पिटल के समस्ट स्टाफ ने माला पहना कर वे फूल बर दैनेक रेल यात्री संगे की करत फूलेरा की अध्यक्ष अशोग वाजदेव ने दैनेक रेल यात्रियों की रूजी रोटी के बढ़ते संकट को देखते हुए प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी रेल मंतरी प्यूश होयर और जैपुर ग्रामेंड सांसद राज्यवरजन सि पत्र प्रेशित किया जिसने बताए कि 12 अगस तक सरकार्द और पैसेंजर ट्रेनों को नहीं चलाने का निरनेल लिया गया जिसके चलते आने वाले डेड़ महीनों में भी दैनेक रेल यात्रियों को अपने रोजी रोटी के लिए संगर्ष करना पड़ेगा दैनेक रेल या और DMU जैपोर अजमेर में कोच की बड़ोतरी कर चलाया जाए तथा कोच की बड़ोतरी होने से सोशल डिस्टैंसिंग का भी दैनेक रेल यात्रियों दोरा पूंदय पालन किया जाएगा साथ ही जैपोर वे अजमेर के बीच लगबग 25,000 से 30,000 मजदूर कर्मचारी दैनेक आजन को आ रही रोजी रोटी की समस्या से निजात मिल पाएगा इस रोटी के बशिता ही देखते रहे हैं न्यूजाइटी नमस्का